नमस्कार। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए फरवरी 2023 का मासिक राशिफल लेकर हम यहाँ उपस्थित हैं। सबसे पहले ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन और उसके बाद प्रत्येक भाव विशेष के साथ जुड़ी क्षेत्र विशेष की चर्चाएं। दिनांक 13, 14 एवं 15 फरवरी 2023 के साथ चंद्रमा का प्रभाव वृश्चिक राशि स्थान में रहेगा, जो कि इनका नीचस्थ राशि स्थान हो जाता है। तो वहीं बुध 7 से 27 फरवरी 2023 के मध्य यहाँ पराक्रम भावस्थ स्थितियों में ही रहेंगे, जहाँ शुरुआती 13 दिनों के लिए सूर्यदेव की स्थितियाँ भी मकर राशि स्थान में रहेंगी। उसके बाद सूर्यदेव यहाँ चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएंगे। काल पुरुष की कुंडली के अनुसार हृदय भाव में प्रवेश करने वाले होंगे सूर्यदेव। तो वहीं शुक्र की स्थितियाँ 15 फरवरी 2023 तक कुंभ राशि स्थान में ही है। शनिदेव चतुर्थेश होकर अब चतुर्थ भाव में आ चुके हैं। इसी वजह से वृश्चिक राशि के जातकों को ढैया का अंतराल अब चलता रहेगा। पंचमेश होकर देवगुरु बृहस्पति पंचम भावस्थ क्रम के साथ में है। तो वहीं राहु की स्थितियां रोग और शत्रुहंता को दर्पित करते हुए सिक्स्थ हाउस में, ट्वेल्थ में केतु जहां मोक्ष कारक स्थितियों को निर्मित करते हैं, तो वहीं सप्तम में मंगल हैं और अब मार्गी चलायमान है। हम चर्चा की शुरुआत करते हैं प्रथम भाव के साथ में। आत्मविश्वास, व्यक्तित्व और निर्णायक कामकाज की स्थितियां क्या कह रही है। जहां 99 लोग किसी कामकाज के विरोध में हैं और आप एकमात्र व्यक्ति हैं जो कह रहे हैं कि ये कार्य इस तरह से हो सकता है, और जो आप विजुअलाइज कर रहे हैं उस पर पूरे तरीके से अपना बेस बनाकर रखिएगा, क्योंकि सिर्फ मंगल की ही दृष्टि नहीं, देवगुरु बृहस्पति एवं शनिदेव की दृष्टि भी प्रथम भाव पर रहेगी। अगर आप उन्हीं लोगों की हाँ में हाँ मिला देते हैं तो बहुत बड़ा अवसर अपने जीवन से दूर करने वाले हो सकते हैं। कई बार अकेले ही जद्दोजहद करनी होती है, परंतु वहीं से विजय के मार्ग प्रशस्त होने वाले होते हैं। कोई भी इंटरव्यू है, कोई डिसाइसिव मीटिंग है, यहाँ पर आपकी बारी थोड़ी देरी से आ सकती है बोलने की, या फिर इंटरव्यू के अंदर दूसरा जो राउंड होना है उसमें एक्सपेक्टेड डिले हो सकता है। एक्सपेक्टेड डिले यानी आप पहले से एक्सपेक्ट कर रहे थे, तो अब वहाँ फ्रस्ट्रेट होने की बिल्कुल भी रिक्वायरमेंट नहीं है। ये बात आप स्वयं को बारंबार समझाइएगा। और वहीं पर आप यदि नौकरी पेशा जीवन से व्यापारिक जीवन की ओर जाने का निर्णय ले रहे हैं, एक व्यापार में है, उसमें सैचुरेशन आ चुका है, बाजार नई संभावनाओं को नहीं दर्शा रहा है, निर्णय लेना है वर्षों के लिए, भावी पीढ़ी के लिए और वर्तमान पीढ़ी के खर्चों को वहन करने के लिए। फरवरी 2023 का महीना वहाँ आपके लिए अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति एवं शनिदेव की दृष्टि जब भी प्रथम भाव पर होती है तो व्यक्तित्व में स्थायित्व देती है। व्यक्ति आज और कल की सोच से बाहर निकलकर लंबी दूरी की सोच के मार्ग प्रशस्त करने वाला होता है।
अब एक विशेष बात और है, यदि आप आईटी फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं, मेडिकल फील्ड स्पेसिफिक के साथ में आपका जुड़ाव है, या फिर जो भी ऐसा कार्य जहां डिसिप्लिन के रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, वहां आप बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं, किसी भी कमिटमेंट की ओर जाना चाहते हैं, ये महीना आपके लिए अति श्रेष्ठ है। वहीं सेकंड हाउस जहां से फाइनेंशियल्स के अप्रोच को देखा जाता है, गौर करें कि धनेश होकर जो यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां हैं, जो कि यहाँ के कारकाधिपति भी हो जाते हैं, पंचम भाव में है। ये जो कॉम्बिनेशन है स्पेसिफिक लेवल के ऊपर फाइनेंशियल गेन की अप्रोच को दर्शाता है और वहीं पर अटके हुए रुपए और पैसे की पुनः प्राप्ति के मुखर संकेत, वहीं आपका जो कम्युनिकेशन है वो देखते ही बनता है। जो आपने खुद के भीतर सुधार किए हैं अब उसकी जो रिजेम्बलेंस है वो सामने आने की तैयारी रहेगी। जब भी 4-10 के संबंध में देवगुरु बृहस्पति रहें और पुनः जो मंगल की दृष्टि है वो द्वितीय भाव पर रहे, व्यक्ति अपनी वाणी पर अड़िग रहता है और साथ ही साथ में पारिवारिक जनों के साथ में लंबे समय से जो दुविधाएं चल रही थी उन दुविधाओं के साथ में भी वो स्वयं का एक सामंजस्य स्थापित कर पाता है। यानी जो कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन के अंदर दिक्कत आ रही थी, हम कह कुछ रहे थे, परिवार के लोग समझ कुछ और रहे थे, अब वो जो एक दायरा सिमटना चाहिए, स्थितियां आगे बढ़नी चाहिए, वो प्रयास और वो क्रम यहाँ बहुत पॉजिटिव है। ये याद रखिएगा कि आपने कहीं पर निवेश किया है, भले ही समय का निवेश हो चाहे रुपए पैसे का निवेश, यहाँ पर उस निवेश के आधार पर आर्थिक वृद्धि आपके लिए बहुत अच्छे से नजर आती है। वहीं आप वक्ता संबंधी श्रेणी में हैं, राजनीतिक स्थितियों के साथ में चला करते हैं और वहीं पर बारंबार आपको स्पीचेस देने की तरफ जाना पड़ता है। ये पूरा ही महीना आपके लिए सार्थकता भरा कहा जाएगा। उम्मीद के साथ में आता हुआ आर्थिक स्तर पर लाभ व्यक्ति को कई बार मजबूत भी बनाता है और भागने दौड़ने की प्रक्रिया भी देता है। ये महीना उसी एक समर्पण की हद के साथ आपके लिए चल रहा है। बढ़ते हैं हम पराक्रम भाव की तरफ। बुध की स्थितियां 7 से 27 फरवरी 2023 तक यहाँ थर्ड हाउस में रहेंगी। कॉरपोरेट कल्चर के साथ में जो भी महानुभाव जुड़े हुए हैं, 7 से 13 फरवरी तक आप बड़े डिसीजंस ले सकते हैं। मैनेजमेंट को रिलेट करते हुए डिसीजन हो गए, किसी टीम को चेंज करना है, मेजर लेवल की ट्रांसफर्स करनी है तो या फिर रीशफलिंग के अप्रोच को लेकर आना है, वहां पर भी यह समय आपके लिए देखते ही बनता है। हालांकि आप पुनः नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय बाद में सक्रिय होना चाहते हैं या फिर लंबे समय बाद परिवर्तन करना चाहते हैं तो 1 से 13 फरवरी 2023 तक का समय अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा, क्योंकि सूर्यदेव जब भी पराक्रम भाव में होते हैं, कर्मेश जब भी थर्ड हाउस के अप्रोच में होते हैं, व्यक्ति पुनः खुद को एक्टिव कर पाता है। अब एक विशेष बात यह भी है कि 3-4 महीने पहले कोई इंटरव्यू दिया था, अभी तक अपेक्षाएं करके बैठे हुए हैं कि परिणाम आएगा। आपकी अपेक्षा इस महीने सही साबित हो सकती है। वो ताकत और वो प्रयोजन आपके साथ में। यात्राएं 13 से 28 फरवरी के मध्य बहुत ज़्यादा नहीं की जाएं और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखा जाए तो बेहतर है। वहीं संबंधों के अंदर आप जहां पर भी अनिर्णय में हैं, मान लीजिए किसी मित्र के साथ में कामकाज करना है, भाइयों के साथ में किसी और शुरुआत की तरफ जाना है, अगर अनिर्णय है वो रुका जाए तो अति उत्तम स्थितियों को व्यक्ति स्वयं के लिए कई बार बनाता है। वहीं आपका जो पुरुषार्थ है, इसका अर्थ यह है कि जो एक इंटेलेक्चुअल विजडम है और उसके साथ में जुड़ी हुई कर्म की गति है, वो मिश्रित स्वरूप में यहाँ आपके लिए अच्छे प्रभाव उत्पन्न कर रही है। कॉरपोरेट कल्चर के साथ में जो नाम और ख्याति बननी चाहिए, शुरुआती पखवाड़ा उसमें आपके लिए अच्छा नाम देता चला जाता है। वहीं चतुर्थ भाव की चर्चा करें, सबसे पहले हृदय संबंधी रोगों से इस महीने 13 से 28 फरवरी के मध्य विशेष तौर पर ख्याल रखें। ऐसा कोई भी संकेत मिल रहा है उसको समझने की जरूरत रहेगी। इसी के साथ में जो भी मटेरियलिस्टिक लग्जरी होती है, कुछ भी घर के लिए खरीदना है, इसके अलावा कुछ इंटीरियर्स की तरफ जाना है, तो व्यक्ति वहां बढ़ा चढ़ाकर खर्चे की तरफ जब भी चतुर्थ भाव में शुक्र होते हैं जाता है। कल देख लेंगे परंतु आज खर्च करते हैं। ये थ्योरी कई बार व्यक्ति को गफलत में और पश्चाताप की स्थितियों में रख देती है। वहां से आप स्वयं को संभालें। वहीं शनिदेव अब चतुर्थ भावस्थ क्रम में है। एक एंग्जाइटी ड्रिवन अप्रोच बनी रह सकती है, जहां पर भी कामकाज में हल्के फुल्के भी अपेक्षित परिणाम नहीं आए। हालांकि ये जो ढैया है ये साढ़े साती के बाद की पहली ढैया है, इसी वजह से सकारात्मक संघर्ष है, व्यक्ति भीतर से और अधिक मजबूत होता चला जाता है। परंतु बात यह भी है कि भूमि संबंधित कामकाज में अब बहुत अधिक संभल कर आप चलने का प्रयत्न करें, उसमें बेहतरी। और वहीं माता के स्वास्थ्य को लेकर अब काफ़ी हद तक आपके लिए एक स्थिरता बनी हुई है। नेटिव प्लेस के साथ में कोई भी कामकाज की शुरुआत करनी है, अभी थोड़ा सा संभला जाए। यहाँ तक कि 14-15 मार्च 2023 तक भी स्वयं को ये कहा जाए कि अभी एक स्टेबिलिटी की रिक्वायरमेंट है, हम जल्दबाजी में कहीं पर भी बढ़ने वाले नहीं रहेंगे। वाहन संबंधी कामकाज, एजेंसी लाइन संबंधी कामकाज यहाँ आपके हस्तक्षेप में एक बेटरमेंट की अप्रोच दे रहे हैं, यानी कि ऐसे कार्यों में हामी भर के खुद को बेहतर परिणामों की उम्मीद के साथ में लेकर चला जा सकता है।
बढ़ते हैं हम पंचम भाव की ओर। आप ये देखिएगा कि पंचमेश होकर देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में है। ये ही देवगुरु की ऐसी स्थिति है जहां ये कारक भाव को हानि नहीं पहुंचाने वाले होते। इसी वजह से विद्यार्थी वर्ग के लिए जो 22 अप्रैल 2023 के पहले देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में ही चलेंगे, एकाग्रता में वृद्धि कर रहे हैं। आप यहाँ डिसीजन लेना चाहते हैं और घर परिवार को भी बताना चाहते हैं कि इस सब्जेक्ट स्पेसिफिक की तरफ जाना है, वो यात्रा आपके लिए अति उत्तम है। वहीं पर आप ये भी देखिएगा कि लिटरेचर, शासन प्रशासन संबंधी सेवाओं की तैयारी करते हुए आगे बढ़ना, ये पूरी ही ताकत यहाँ आपके साथ में रहेंगी। किसी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं, आपने अपनी पूरी ही सोच और समझ को विकसित किया है, उसके बाद आप उस संबंध की तरफ जाना चाहते हैं, उस संबंध के साथ में जुड़ा हुआ बंधन आपके लिए सुखद है, उस और आप बढ़ सकते हैं। प्रोफेशनल लाइफ में, एजुकेशन की लाइफ में, घर परिवार के साथ जुड़े हुए संबंधों के आधार पर कोई और संबंध की स्थितियों में आप खुद के लिए किसी व्यक्ति विशेष को चुन चुके हैं, अब आगे बढ़ा जा सकता है, दुविधा बिल्कुल भी नहीं। और इसी के साथ में आप ये भी देखिएगा कि यहाँ जो संतान के साथ में संवाद होता है वो बेहतर है, संतान सुख की जो स्थितियां हैं वो भी बेहतर है, और वहीं पर उनको लेकर किसी भी बड़े डिसीजन की तरफ जाना है, रुकने और थकने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। वहीं षष्ठ भाव की तरफ यदि हम बढ़ें, आप ये देखिएगा कि यहाँ रोग और शत्रुहंता स्थितियां बनी हुई है। विशेष बात यह है कि रोग भाव के अधिपति मंगल सप्तम भाव में है। गृहस्थ पक्ष के स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। दूसरी ओर स्वयं के स्वास्थ्य में हल्के फुल्के तौर पर नर्व्स को रिलेट करती हुई जो प्रॉब्लम होती है वो सामने आ सकती है। बैक पेन हो गया, मस्कुलर की अप्रोच हो गई, उससे यहाँ रेगुलर रूटीन को अपनाकर एक्सरसाइज आदि करके स्वयं को संभालना और जागृत करना आवश्यक रहेगा। वहीं पर किसी भी तरीके के महत्वपूर्ण ऋण की तरफ जाने से इस महीने थोड़ा सा संभला जाए। षष्ठेश सप्तम भाव में है, ऋण भाव के अधिपति व्यापार भाव में है। मंगल एक तीव्रता देते हैं। मंगल ये कहते हैं स्पष्ट तौर के ऊपर व्यक्ति विशेष के अंतर्चेतन के साथ में कि हम यहाँ अब जो एक्सपेंशन की तरफ जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, परंतु गौर कीजिएगा कि शनिदेव की तीसरी दृष्टि अपने नीचस्थ राशि स्थान पर है। इसी वजह से कई बार ऐसी दुविधाएं सामने निकल कर आती है जहां व्यक्ति जल्दबाजी में निर्णय ले लिया करता है, उसे संभलिएगा। तो वहीं पर आंतरिक शत्रुओं पर पार पाकर जो जीवन को आगे बढ़ाना होता है, प्रतिदिन रूटीन सोच रहे थे, आलस्य ने सेंध लगा के रखी हुई है, हम अपने कामकाज को कर ही नहीं पा रहे हैं, स्क्रीन टाइम इतना बढ़ गया है कि हम अपने कामकाज को टाइम दे ही नहीं पा रहे हैं। जब व्यक्ति सेल्फ जस्टिफिकेशन से हटके इन बातों को समझता है तो अच्छे परिणाम की तरफ जाता है। आपके लिए वही स्थितियां इस महीने मौजूद।
वहीं सप्तम भाव की चर्चा करें तो प्रथम के अधिपति सप्तम में, षष्ठ के अधिपति सप्तम में। इसी वजह से व्यापारिक जीवन के अंदर, क्योंकि शुक्र के राशि स्थान में मंगल है, गौर कीजिएगा कि जो आपके नाम की ख्याति बढ़नी चाहिए और साथ ही साथ में जो आपकी प्रेजेंटेशन की स्किल है या जिस तरह से एक दिखावट के आधार के ऊपर कोई भी कामकाज चलना चाहिए, मंगल वहां पर व्यक्ति को तीव्रता देते हैं और उसी के साथ में एक सुंदरता भी निकल कर आती है। उस तीव्रता में अनुशासन भी है, जैसा सोचा वैसा किया और उसी के साथ में बढ़े। ये सेवेंथ हाउस की एक रिजेम्बलेंस यहां आपके सामने नजर आती है। वहीं पर गृहस्थ पक्ष के साथ में किसी कामकाज की शुरुआत करने के लिहाजा यह महीना ठीक कहा जाएगा। वैचारिक स्तर पर आ रहे मतभेद वैसे ही दूर होते चले जाएंगे जैसे वो आए हैं, उनका ठहराव नहीं है, इसी वजह से वहां अव्यवस्थित होने की जरूरत नहीं। बिजनेस पार्टनरशिप में इस महीने भी थोड़ा सा रुक कर चलें। आप टेक्सटाइल संबंधी कामकाज के साथ में यदि जुड़े हुए हैं, आप मशीनरी संबंधी कामकाज के साथ में यदि हैं, फार्मास्यूटिकल के साथ में है, इस महीने नई शुरुआत की तरफ जाना परंतु कम पूंजी निवेश के साथ आपके लिए एक अति उत्तम स्थिति है। वहीं चर्चा अष्टम की, अष्टम के अधिपति जो बुध हैं वो पराक्रम में रहेंगे। इसी वजह से यहां पर जो आपके लिए हिडन प्रॉब्लम्स है वो सामने आई तथा सॉल्यूशन के रास्ते बताकर गई, ये एक प्रक्रिया सामने रहेगी। इसी के साथ में आप ये भी पाएंगे कि जो आप यहाँ पर अपने हुनर के साथ में किसी कार्य को स्थापित करना चाहते हैं वहां पर अब विजय के द्वार अंकित है, क्योंकि अष्टमेश पराक्रम में होकर पुनः भाग्य भाव को देख रहे हैं। इस ताकत की वजह से आपकी यात्रा यहाँ बहुत बेहतर स्थितियों को निर्मित करती चली जाती है। ये स्पष्टता भी अपने साथ में बनाकर बारंबार रखिएगा कि इस पूरे ही क्रम के साथ में चलते हुए आपके लिए विदेश संबंधी कार्यों में हल्के फुल्के अवरोध आ सकते हैं, ब्लॉकेजेस आ सकते हैं, उससे घबराने की जरूरत नहीं है। पुनः प्रयास करेंगे, इसी उजास के साथ में रहने की जरूरत। बढ़ते हैं नवम भाव की तरफ। देवगुरु बृहस्पति एवं बुध की दृष्टि यहाँ नवम भाव पर, उसमें भी देवगुरु तो अपने उच्च राशि स्थान को देखते हुए हो गए। आध्यात्मिक स्तर पर प्रगति है, परंतु अनुभव के साथ में जो ओवर थिंकिंग जुड़ी रहती है और वो व्यक्ति को सिचुएशनल अवेयरनेस में नहीं आने देती, वो दुविधा यहाँ रह सकती है। हालांकि हायर एजुकेशन संबंधी बड़े निर्णय लिए जा सकते हैं। अब आप ये गौर कीजिएगा कि एक व्यापार के अंदर प्रोजेक्ट एंड हो रहा है, नई कोई संभावना नहीं है और व्यक्ति मन महसूस रहा है, चिंताएं घिर रही है, वहीं पर सूचना आती है कि आपके लिए नए रास्ते खुल चुके हैं। अब व्यक्ति वहां उन नए रास्तों को थामता है और पुराने रास्ते को अलविदा कह जाता है, परंतु पुराने रास्ते के प्रति कृतज्ञ रहना, जहां से काम मिला था वहां से भी हाथ जोड़कर ये कहना कि अब भले ही आपके साथ में काम नहीं है, प्रोजेक्ट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, भावी भविष्य में अवसर दीजिएगा।
व्यक्ति जब ऐसी स्थिति के साथ में होता है, स्वयं को स्थिर कर पाता है, भीतर एक उजास जगा पाता है, नई संभावनाएं लगातार आपके साथ में यहाँ बनी हुई है। वहीं जो अनुभव भीतर का दर्शन देते हैं, धोखे जब व्यक्ति समझता है कि मिले हैं तो उसकी गणित अलग होती है, परंतु उन धोखों से सीखने को क्या मिला है वो प्रक्रिया बिल्कुल अलग होती है। ये महीना आपके लिए ऐसे ही द्वार संगठित कर रहा है। टेंथ हाउस की चर्चा करें, विशेष बात यह है कि कर्म भाव के अधिपति शुरुआत में पराक्रम भावस्थ स्थितियों में रहेंगे। कामकाज के अंदर चेंजेस की अप्रोच आपके सामने रहेगी, प्रोफाइल की पोजीशंस नए सिरे से निकल कर आ सकती है। वहीं सूर्यदेव की जो दृष्टि है उत्तरोत्तर बलि केंद्र पर, शनिदेव की भी दृष्टि उत्तरोत्तर बलि केंद्र पर। अब यहाँ पर घर्षण है। व्यक्ति कई बार कामकाज करते करते निराशाओं का शिकार हो जाता है, कुछ मिल तो रहा है नहीं, कहाँ बढ़ेंगे, कौन से परिणाम मिलने वाले हैं। वो नकारात्मकता घर करने लगती है, दुविधाओं में घेरने लगती है। उससे आपको संभलने की आवश्यकता। और वहीं आप ये भी याद रखिएगा कि इस समय के प्रयोजन के साथ में चलते हुए आप खुद को बारंबार मैनेज करते हुए चलिएगा। संबंधों में यहाँ रिएक्शंस को लेकर आने का बिल्कुल भी प्रयत्न नहीं करें, ये निवेदन है। नयापन जो आ रहा है उसको स्वीकार करना ही होगा, अन्यथा आए हुए अवसर निकल सकते हैं, लोग आपको किसी और श्रेणी में रखने वाले हो सकते हैं, ये भी ख्याल जरूर रखें। एक अवसर बंद हुआ है तो दूसरे अवसर की तैयारी है। नवम भाव में भी हमने दोहराया था, दशम में भी इसी बात को इस वजह से कह रहे हैं कि आप कहीं पर भी आकस्मिक निराशाओं के शिकार होने वाले बिल्कुल नहीं रहे। लाभ भाव, देवगुरु बृहस्पति की स्थितियां यहाँ लाभ भावस्थ क्रम के साथ में जब अब जुड़ी हुई है और जो लाभेश पराक्रम भावस्थ स्थितियों में है, लाभ यहाँ वृद्धि की तरफ है, परंतु उस अपेक्षा के साथ में नहीं है जैसा आप चाहते हैं। आपकी वाणी, आपका परिवार, आपकी क्षमताओं का पूरा ही पूरा प्रयोजन, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज, संतान पक्ष की स्थितियां धीरे धीरे ही सही परंतु लाभ की तरफ लेकर बढ़ रही है। और ये लाभ जब व्यक्ति विशेष के साथ कृतज्ञता में जुड़ता है तो वो और बेहतरी लेकर आता है। यानी कि जहां आप डेवलपमेंट चाहते थे भले ही वहां एग्जीक्यूशन नहीं आ पाया, परंतु शुरुआत के क्रम रहे। ये ताकत आपके साथ में इस महीने बनी हुई। द्वादश भाव में केतु है, इसी वजह से व्यक्ति को आसक्ति और विरक्ति खर्चों के साथ मिला करती है। या तो खर्चे बिल्कुल रोक दिए या फिर खर्चों की तरफ अनायास जा रहे हैं। इस प्रक्रिया के साथ में चलने से बचें। हालांकि द्वादशेश चतुर्थ में है तो इसलिए मटेरियलिस्टिक लग्जरी के ऊपर दुनिया दिखावट के खर्च लगातार हो रहे हैं। कोर्ट कचहरी संबंधित मामलात में बहुत अधिक मुखर होने से बचिएगा। कई बार व्यक्ति सामना करने को इस तरह से उतारू होता है कि उसको खुद को ही पता नहीं होता वो कर क्या रहा है। वहां से खुद को संभालने की अपेक्षित स्थितियां बनाकर रखने का प्रयत्न आप जरूर करें। विदेश संबंधी कार्यों में यहाँ ठीक-ठाक स्थितियां हैं, बहुत ज्यादा पॉजिटिव अप्रोच नहीं कही जा सकती।
तो ये था वृश्चिक राशि के जातकों के लिए फरवरी 2023 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ उपस्थित होते रहेंगे। धन्यवाद एवं आभार।